बात करते हैं Superposition of waves. अगला टॉपिक है Superposition of waves. देखिए, वेव की एक थ्योरी है कि वेव का Superposition क्या होता है। Superposition को हिंदी में क्या कहते हैं? अब बहुत शुद्ध हिंदी बताएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। उसको कहते हैं अध्यारोपण। और कट टफ हो गया ना, चलिए मैं इजी बता देता हूँ। दो वे जरा समझिएगा। <clears throat> मान लिया हम कहें कि एक पार्टिकल ये है मीडियम का, यहाँ पर रखा हुआ है, और एक वेव आई ऐसे, एक वेव आई ऐसे, और यहाँ आके इसको धक्का मारा उसने और इसको ऊपर की ओर वाई वन डिस्प्लेस कर दिया। और इसके बाद एक और वेव चली आ रही है, उसने इसको धक्का मारा और इसको ये जहाँ पर था वहाँ से वाई टू डिस्प्लेस कर दिया। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, Y one plus Y two. सही का। दूसरा तरीका समझिएगा। दूसरी लोकेशन ये है कि पार्टिकल यही यहाँ पर था, एक वेव ऐसे आई, ऐसे आई और ऐसे आके जैसे इसमें आई और इसको इसने हिट किया और ऊपर की ओर वाई वन डिस्प्लेस कर दिया। और दूसरी वेव ऐसे आई और बाई चांस वो ऐसे पहुंची यहाँ और ऐसे पहुंची तो इस पार्टिकल को नीचे की तरफ वाई टू डिस्प्लेस कर दिया जहां पर था वहां से। तो अब नेट डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, Y one minus Y two. तो हमने क्या देखा कि अगर दो वेव्स किसी मीडियम में चलती हैं विदाउट अफेक्टिंग ईच अदर, शर्त यह है कि दोनों वेव एक दूसरे को कहीं डिस्टर्ब ना करें, तो किसी भी टाइम किसी पार्टिकल का जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होता है वो उन दोनों के डिस्प्लेसमेंट के वेक्टर सम के इक्वल होता है। देखो, जब हम बात वेक्टर सम की करते हैं या हम जब बात एल्जेब्रिक सम की करते हैं, देखिए दो प्रकार के सम होते हैं, एक अर्थमेटिक सम, एक एल्जेब्रिक सम। अगर मैं एल्जेब्रिक सम की बात करूंगा या मैं वेक्टर सम की बात करूंगा तो मतलब ये हुआ डायरेक्शन चेंज होने पर <coughs> उसका साइन बदल जाएगा। <clears throat> मतलब यहाँ डायरेक्शन सेम थी तो Y one plus Y two हो गया, यहाँ डायरेक्शन अपोजिट थी तो Y one minus Y two हो गया। दूसरा एग्जाम्पल, आप क्लास में बैठे हैं, टीचर आया, आपने काम नहीं किया, एक थप्पड़ मारा, आप एक मीटर डिस्प्लेस हुए, जब तक आप सही हो एक और पड़ गया, आधा मीटर और डिस्प्लेस हो गए, कुल कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, वन पॉइंट फाइव। देखिए ये कैलकुलेशन बहुत फट से किया इसने, ये हमें मालूम था ये एग्जाम्पल कैलकुलेशन वाला है, बहुत जल्दी होगा। अच्छा, एक इधर से पड़ा वन, एक इधर से पड़ा हाफ, कितना हो गया <clears throat> वन हाफ, तो हाफ हुआ ना। तो हमने क्या देखा, दो वेव्स एक दूसरे को एफेक्ट किए बगैर अगर किसी मीडियम में चलती हैं तो मीडियम के किसी पार्टिकल का जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होता है वो दोनों के, दोनों वेव्स के द्वारा प्रोड्यूस्ड डिस्प्लेसमेंट के वेक्टर सम के इक्वल होता है। कह सकते हैं हम ऐसा? तो लिखिएगा, <clears throat> if two waves move in a medium, if two waves move in a medium, move in a medium simultaneously, simultaneously without affecting each other, without affecting each other, <clears throat> then at any instant, then at any instant, at any instant the resultant displacement, the resultant displacement of a particle, of a particle in the medium is equal to the resultant displacement of the particle in the medium is equal to the vector sum, vector sum of the displacements, of the displacements produced by two waves separately, produced by two waves separately. इसको हम जरा एनालिटिकल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, अभी हम वेव को एक डायरेक्शन में भेज रहे थे तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट बढ़ गया था, y one plus y two हो गया था। और दोबारा में हमने क्या किया था, एक वेव ऊपर जा रही थी और एक वेव नीचे जा रही थी, तो जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट था वो कम हो गया था। ठीक है, तो जहाँ पर रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट बढ़ जाएगा उसे कहेंगे constructive Superposition. देखिए आगे चल के एक कंसेप्ट आएगा इंटरफेरेंस का, फिलहाल उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं। अब जरा पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, इसको हम बताने जा रहे हैं। ठीक है, सुनिए ध्यान से। हमने कहा सपोज दो वेव किसी मीडियम में चल रही हैं और दोनों की फ्रिक्वेंसी सेम है, किसी एक चीज को सेम मानना पड़ेगा, दोनों की फ्रिक्वेंसी सेम है और दोनों के एम्पलीट्यूड ए वन और ए टू है। तो लिखिएगा let two waves, let two waves of same frequency omega. Omega हमने क्यों यूज किया? ओमेगा को फ्रिक्वेंसी कहते हैं, एंगुलर फ्रिक्वेंसी कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ओमेगा भी लिख सकते हैं और एन भी लिख सकते हैं। Let two waves of, of same frequency omega is travelling in a medium, <clears throat> is travelling in a medium नहीं, उसको ओमेगा कहिए। जब डब्लू जब थोड़ा सा जड़ा जाता है ना, इसे कर लेता तो ओमेगा बन जाता है। ओमेगा डब्लू ऐसे बनाते हैं और ओमेगा को ऐसे बनाते हैं, ठीक है। यानी जब, हाँ, लुक, लुकिंग सिमिलर अलग बात होती है, but it is not W. Looking similar but shivering with the cold becomes like this, becomes omega. अब ये नहीं लिखेंगे आप <laughs> डब्लू शिवरिंग, वो मैं तो समझाने के लिए बता रहा हूँ। हाँ हाँ, ओमेगा डब्लू की तरह बनता है, इसको ओमेगा कहते हैं। It's traveling in a medium and A one and A two are their amplitudes, and A one and A two are their amplitudes. Amplitude जानते हैं आप क्या होता है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो प्रोड्यूस कर सकती हैं वेव्स, ठीक है। अब देखिए दोनों वेव ये भी हो सकता है कि सेम फेस में जाएं, ये भी हो सकता है कि थोड़ा आगे पीछे जाएं, नहीं हो सकता है। कभी-कभी आपने क्लास में देखा होगा कि क्लास की चेकिंग होती है, दो चार टीचर एकदम से घुस आते हैं, खड़े हो जाओ सब लोग, बैग चेक होगा, देखिए कौन मोबाइल लेके आया नहीं आया, फिर दमादम शुरू होता है। तो एक आया, फिर दोबारा दूसरा चेक करने आया, तो ये दोनों एक दूसरे से आगे पीछे आते हैं, इसी को फेस डिफरेंस कहते हैं। बोले मास्टर हैं तो मार की ही बात कर रहे हैं, वो अलग की बात है, वो एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। लिखिए, let phi be the phase difference between the waves, let phi be the phase difference between the waves and y1 and y2, y1 and y2 be the displacement of a particle, be the displacement of a particle at any instant t, at any instant t. Then जरा सावधान, at of a particle in a medium at any instant t, then अब जरा समझ लीजिए जो थ्योरी लिखी उसको समझिएगा। हमने कहा दो वेव्स हैं, दोनों वेव्स की सेम फ्रिक्वेंसी है ओमेगा, और दोनों एक दूसरे से फाइव फेज डिफरेंस में चल रही हैं, और वो जाकर के किसी पार्टिकल से मिलती हैं और उसमें डिस्प्लेसमेंट वाई वन प्रोड्यूस करती है और दूसरी जाके वाई टू करती है। हमें नहीं मालूम कि ऊपर है कि नीचे, हमको नहीं मालूम, वो तो बाद में बात करेंगे। तो देखिए, तो Y one is equal to क्या होगा, A one sine omega T. मैं फिलहाल यहाँ पर जो प्लेन प्रोग्रेसिव वेव मान रहा हूँ वो दोनों ओरिजिन पे मान रहा हूँ। आपको याद हो प्लेन प्रोग्रेसिव वेव की क्वेश्चन क्या होती है, A sine omega t minus k x. हम फिलहाल एक्स को जीरो मान रहे हैं, ये सिंपल करने के लिए, ठीक है। And y two is equal to क्या होगा, जो दूसरी वेव पहुंची थी वो होगी A two sine omega t plus phi, plus phi या माइनस फाई, दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस था वो फाई था। अब जरा समझिएगा, ये वेव पहुंची किसी पार्टिकल से मिली और उसमें वाई वन डिस्प्लेसमेंट क्रिएट किया, दूसरी वेव पहुंची उसने इसमें वाई टू डिस्प्लेसमेंट किया, ऊपर या नीचे कैसे भी कर सकती है। तो बाय प्रिंसिपल ऑफ Superposition जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगा, बाय प्रिंसिपल ऑफ Superposition, Superposition जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगा, the resultant displacement y is equal to होगा y one plus y two. ये सब कुछ दारोमदार है इसके फेज डिफरेंस पे कि दूसरी वाली जो वेव आती है वह कैसी आती है, जरा समझिएगा। ये आएगा A one sine omega t plus A two sine omega t plus phi. यहां पर हम साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला खोलेंगे, पढ़ा होगा आपने ट्रिग्नोमेट्री में, तो आएगा A one sine omega t plus A two sine, इसको लिखेंगे sine omega t cos phi plus cos omega t sine phi. आपने साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला पढ़ा है, sine A cos B plus cos A sine B. ऊपर हम रब करेंगे एक दो लाइंस, इस ब्रैकेट को खोलिए तो y is equal to A one sine omega t. देखिए इस ब्रैकेट को खोलिए तो ये आएगा A two sine omega t cos phi plus A two cos omega t sine phi. यहां पर आप क्या करेंगे, साइन ओमेगा टी कॉमन ले लीजिएगा, साइन ओमेगा टी कॉमन ले लीजिएगा, बचेगा A one plus A two cos phi plus A two cos omega t sine phi. अब हम निकाल क्या रहे हैं, जो रिजल्टेंट वेव है उसकी इक्वेशन निकाल रहे हैं कि वो जो दोनों वेव के इफेक्ट की वजह से जो पार्टिकल ऑसिलेट हो रहा है उसकी रिजल्टेंट इक्वेशन क्या है। देखिए ध्यान से, हमने इसको किस कुछ एज्यूम कर लिया, हमने मान लिया कि let A one plus A two cos phi को हमने माना R cos theta, equation number one. हमने क्यों माना भी हम बता रहे हैं आपको। और ए टू साइन फाई को हमने मान लिया आर साइन थीटा। सो जरा रखो ऊपर, लैंग्वेज समझ में आ रही है, कंसेप्ट समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ये नोट कर लिया ना नीचे। देखिए यहां रखिए, तो y is equal to sine omega t into, इसको हमने क्या माना है r cos theta plus cos omega t into, इसको माना है हमने r sine theta. यहां से आपको दिख रहा होगा r कॉमन ले लीजिएगा, sine omega t cos theta plus cos omega t sine theta, sine A cos B plus cos A sine B is the formula of sine omega t plus theta. It is the resultant displacement. इसी को कहते हैं रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट। बढ़िया सी मजेदार बात आपको बताते हैं। ये आपने आर कॉस थीटा ही क्यों माना भाई? आप इसको आर साइन मान सकते थे, इसको आर कॉस मान सकते थे। ऐसा क्वेश्चन रेज कर रहा दिमाग में नहीं कर रहा है? हाँ अच्छा ठीक है, तो पूछा, हाँ तो मैं एग्जैक्टली आंसर दे रहा हूं, जरा सुनिएगा। ये आपकी साइनोसॉइडल वेव थी, साइनोसॉइडल वेव थी ना, तो, तो दोनों साइनोसॉइडल वेव जब अपना रिजल्टेंट इफेक्ट दिखाएंगी तो एक अगली साइनोसॉइडल वेव ही बनेगी, नहीं बनेगी। अब एक बढ़िया मास्टर, एक बढ़िया मास्टर वाला एग्जाम्पल समझिएगा, वही भाई मारने वाला, वही बार बार वही एग्जाम्पल आता है, क्या करें। हाँ हम लोग चूंकि उस दौरान से मास्टर हैं जब खूब धुनैया होती थी, अभी तो चेंज हो गया। जरा सुनिए ध्यान से, आपको ऐसे ऐसे पिटाई हो रही है, नहीं वो नहीं रही, एक वर्चुअल पिटाई हो रही है, ऐसे ऐसे एक थप्पड़ मारा गया, आपका सर ऐसे ऐसे हिल रहा है, एक ने और मारा और सर हिल रहा है, तो आपका सर ऐसे हिलेगा ऐसे ऐसे हिलेगा, कैसे हिलेगा, ऐसे हिलेगा ना। तो अगर एक ने ऐसे ऐसे थपड़ाया, दूसरे ने भी ऐसे करा, तो रिजल्टेंट इफेक्ट ऐसे ऐसे होगा कि नहीं होगा? दूसरा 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 दूसरा, आप गए उसने ऐसे मारा पंच, वो तो पिक्चरों में होता है, मास्टर नहीं मारता वैसे, मान लेते, ऐसे मारा, ऐसे किया, एक और पड़ा, ऐसे किया, तो अब रिजल्टेंट भी ऐसे ऐसे चलेगा नहीं चलेगा?
अच्छा, एक ने ऐसे मारा, एक ने ऐसे मारा, ऐसे ऐसे, तो कैसे चलोगे? कुछ ऐसे ऐसे चलोगे, ऐसे ऐसे, कहीं ऐसे जा रहे हैं, कहीं ऐसे जा रहे हैं, होगा नहीं होगा? तो आगे बड़े क्लास में आप जाएंगे तो एक साइंटिस्ट थे लिसांजियस, क्या नाम था? लिसांजियस। उन्होंने एक पार्टिकल को हर डायरेक्शन से पीटा, ऐसे मोशन किया फिर ऐसे मोशन किया। जरा समझिएगा, एक फोर्स ऐसे लगा हुआ है, एक ऐसे लगा हुआ है। अब रिजल्टेंट इधर बीच से जाएगा नहीं जाएगा? एक ऐसे फोर्स लग रहा है बॉडी पे, एक ऐसे लग रहा है, तो रिजल्टेंट बीच से होकर के जाएगा, ठीक है। तो, तो पार्टिकल कुछ ऐसे ऑसिलेट करता है। तो लिसांजियस साहब ने बताया था, हो सकता है आपको, अ, कंपटीशन में कुछ बताया भी जाए उसके बारे में। फिलहाल चूंकि दोनों साइनोसॉइडल थे, दोनों ऐसे ऐसे थपड़ा रहे थे, तो रिजल्टेंट खोपड़ी भी ऐसे ऐसे मूव कर रही थी, इसीलिए रिजल्टेंट वेव भी आपकी साइन के फॉर्म में बताई गई। बात समझ में आई हमने साइन क्यों माना? अच्छा, अब जरा समझिएगा, यहां आर क्या है? R is the resultant displacement amplitude of the resulting wave. तो लिखिए where R is the amplitude of resulting wave, R is the amplitude of resulting wave. अब हमको आर की वैल्यू निकालनी है। आपके एनसीईआरटी में कंसेप्ट सेम लगाया है, उन्होंने एम्पलीट्यूड सेम मान लिया है, जो ए वन ए टू हमने माना है ना दो वेव्स का, वो सेम मान लिया है, इसलिए उनका कैलकुलेशन थोड़ा सा इजी हो गया, बस और कोई दिक्कत नहीं। जरा समझिएगा आर को निकाला कैसे जाए। अगर इन दोनों इक्वेशंस को स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर दें तो आर निकल आएगा। तो आप कहेंगे squaring and adding equation one and two. जरा इधर आइए, R square cos square theta plus R square sine square theta, क्या होगा ये? ये हो जाएगा आर स्क्वायर, इधर आएगा, डायरेक्ट खोल रहे हैं इसको, तो इसको खोलेंगे तो आएगा A one square plus A two square cos square phi plus two A one A two cos phi plus A two square sine square phi. ध्यान रखिए ये फाई है, इधर थीटा था। अब जरा इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए A two square cos square phi plus A two square sine square phi में जो हमने ए टू स्क्वायर का मान लिया तो ये आ गया आपका A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. ये रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो गया।
अब देखो आर की वैल्यू किस पर डिपेंड कर रही है? फाई पर डिपेंड कर रही है। किस पर कर रही है? फाई पर डिपेंड कर रही है। मतलब एक पंच पड़ा, हम ऐसे झुके, जब तक सुधरे सुधरे साथ ही दूसरे ने पंच मार दिया तो ज्यादा उधर चले गए। एक पंच पड़ा, जब तक सुधरे एक ने इधर से पंच मार दिया। तो ये डिपेंड करता है दोनों जो पंचिंग हो रही है वो कितने फेज डिफरेंस पे हो रही है, ठीक है। तो ये जो कंसेप्ट है इसी को कहा जाता है Superposition. अच्छा, इंटर में आप पढ़ेंगे इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, इंटर वाला इंटर नहीं, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, तो वहां बिल्कुल यही डेरिवेशन दोबारा आएगा। फिलहाल मैं इंटरफेरेंस नहीं बोल रहा हूं, इसलिए हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। देखिए अब हमने कहा Superposition, क्या बताया हमने? हमने कहा दो वेव्स जब इफेक्ट डालती हैं कहीं पर, किसी मीडियम को डिस्प्लेस करती हैं, तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट का जो, जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होता है वो दोनों के द्वारा प्रोड्यूस्ड डिस्प्लेसमेंट के वेक्टर सम के इक्वल होता है। वो तो हमने बता दिया Y one plus Y two. अब कब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा, कब मिनिमम होगा। अब बताइए पहली वेव मैक्सिमम कितना डिस्प्लेस कर सकती थी? ए, ए वन, जो पहली है नहीं, मैं I am not talking about this, what I am asking the question, listen the question. पहली वेव उस पार्टिकल को कितना मैक्सिमम डिस्प्लेस कर सकती थी? तो आप कहेंगे ए वन, ए वन जितना उस वेव का एम्पलीट्यूड था, क्योंकि wave maximum A one displace कर सकती थी, दूसरी वेव ए टू डिस्प्लेस कर सकती थी, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल का कितना हो सकता है? A one plus A two. अच्छा, मिनिमम कितना हो सकता है? A one minus A two, यही दो चीजें हो सकती है ना। तो जब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा तो उसको कहेंगे constructive Superposition. देखिए इंटर में इंटरफेरेंस आएगा तो उसको कहेंगे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, वहां इंटेंसिटी ऑफ लाइट की बात करेंगे। हम यहां बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की। तो पहला केस लेंगे, केस वन फॉर constructive इंटरफेरेंस हम नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे Superposition. Superposition मतलब हम निकालना चाह रहे हैं y की मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट निकालना चाह रहे हैं। Y बोले तो r, मैक्सिमम r, ठीक है। अब देखिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए cos phi की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए। Cos phi की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है? प्लस वन।
तो यानी कि अगर मैं यहां रख देता हूं तो आर मैक्सिमम स्क्वायर क्या निकलेगा, A one square plus A two square plus two A one A two. तो can we write R maximum is equal to A one plus A two. तो ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट उस पार्टिकल में क्रिएट हो सकता है। मैं Superposition की बात कर रहा हूं, मैं इंटरफेरेंस की बात नहीं कर रहा हूं। लाइट में आपको बताया जाएगा कि दो लाइट वेव जब कहीं पर पड़ती हैं तो उन उसकी जो इंटेंसिटी होती है वो कुछ आगे पीछे होती है, उसको कहेंगे interference of light. Same derivation वहाँ होगा, लेकिन फिलहाल हम वहाँ की बात नहीं कर रहे हैं। तो ये आर मैक्सिमम हो गया constructive Superposition. अच्छा, कॉस फाई की वैल्यू वन होती कब है, यानी कि हियर फाई जो है जीरो हो जाए। जीरो मतलब दोनों मास्टर एक ही एक ही साथ आकर के पिटाई शुरू कर दे, नहीं मतलब मास्टर का एग्जाम्पल ले रहा हूं, उसको आप बुरा मत मानिएगा, और कोई ले नहीं सकता। क्या जीरो पे ही कॉस वन होता है? कॉस फाई जीरो पे ही वन होता है, कॉस टू पाई भी वन होता है ना, थ्री सिक्सटी वाले फार्मूले पढ़े होंगे ना, तो कॉस टू पाई भी तो होता है वन, फोर पाई भी तो वन होता है, यानी कि इसको कह सकते हैं टू एन पाई। फाई कितना होना चाहिए, यानी n is equal to zero one two three and so on. यानी ये जब फेस होगा, फेस का मतलब क्या होता है, जीरो फेस का मतलब सेम फेस, टू पाई मतलब फिर लौट करके वही पार्टिकल पहुंच गया, तब फिर सेम फेस हो गया। समझ आ रही बात नहीं आ रही है भाई? देखिए वेव कहती है कि भाई यहां से अगर पूरा ऑसिलेशन हम कंप्लीट कर, कर ले गए तो हम फिर उसी फेस में आ गए, सही कहना है ना। आप अगर ऑसिलेशन में जाइए, यहां से गए, यहां गए, यहां आए, फिर यहां पहुंच गए टू पाई, तो फिर सेम फेस में आ गए, फिर टू पाई गए, फिर सेम फेस में आ गए, तो इन सभी केसेस में वो सेम फेस में है नहीं है, तो इन दोनों इन केसेस में मैक्सिमम जो है डिस्प्लेसमेंट होगा। मैं डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूं, इंटेंसिटी की बात नहीं कर रहा हूं। तो ये हो गया constructive Superposition, ठीक है। अब बात करते हैं फॉर destructive Superposition. ये नोट कर लिया। एनसीईआरटी में थोड़ा सा एक, एक हल्का सा कंफ्यूजन है, अभी उसको बात, बाद में बात करते हैं, पहले इसको लिखिए। आप लिखिए case two for destructive superposition. Case two आएगा फॉर डिस्ट्रक्टिव, destructive Superposition, यानी मैं मिनिमम वैल्यू ऑफ डिस्प्लेसमेंट निकालने जा रहा हूं। तो कॉस फाई की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, हाँ माइनस वन। तो यहां पर माइनस आ जाएगा, यहां पर माइनस आ जाएगा, यहां मिनिमम हो जाएगा। बोले अपना तो रब करके लिख लिया, अब हम क्या करें, आप दोबारा लिखिए। अच्छा, माइनस वन वैल्यू कब होती है, Pi, three pi, five pi ऐसे होती है ना। तो फाइव की वैल्यू आएगी pi, three pi, five pi and so on. Odd number में टू एन प्लस वन या टू एन माइनस वन लिखते हैं, चाहे टू एन प्लस वन लिखो चाहे टू एन माइनस वन लिखो। अंतर क्या होता है, जब ऑड नंबर को टू एन प्लस वन लिखेंगे तो n will start from zero और टू एन माइनस वन से n will start from one. तो यहाँ एन को वन से स्टार्ट करेंगे, where n is equal to one two three and so on. समझ में आ गई बात?